Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस Video में हम चर्चा करेंगे कि NEET 21 साल में दो बार कंडक्ट होने से हमें क्या क्या फ़ायदे होंगे और इससे क्या कोई नुकसान भी हो सकता है क्या। तो दोस्तों, NEET 21 साल में दो बार कंडक्ट होने से हमें तीन बड़े फ़ायदे होंगे। सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जब हम इसका फर्स्ट अटेम्प्ट देंगे तो कॉन्फिडेंस के साथ में दे पाएंगे, क्योंकि दोनों बार जो हाईएस्ट स्कोर होगा वही मान्य होगा। अगर हमारा फर्स्ट एग्ज़ाम ख़राब भी चला जाता है तो हम सेकंड एग्ज़ाम में बेहतर कर सकते हैं। मैंने अक्सर ये देखा है कि बहुत से स्टूडेंट एग्ज़ाम में नर्वस हो जाते हैं और सब कुछ आते हुए भी वो घबराहट के कारण पेपर सही नहीं कर पाते हैं, जिनके कारण उनका कुछ ही मार्क्स से सिलेक्शन रुक जाता है। इस घबराहट के कारण OMR fill करना छूट जाती है या फिर OMR गलत फिल हो जाती है या फिर नेगेटिव ज़्यादा हो जाते हैं। तो दो एग्ज़ाम होने से हमारे दिमाग में जो डर रहता है वो डर नहीं रहेगा। हम यही सोचेंगे कि इससे अगला एग्ज़ाम तो और है, क्यों न हम इसी को अच्छा एग्ज़ाम दें और हम कॉन्फिडेंस के साथ एग्ज़ाम दे पाएंगे। दूसरा फ़ायदा ये है कि किसी कारणवश हम पहली एग्ज़ाम नहीं दे सके तो सेकंड एग्ज़ाम अच्छी तैयारी के साथ दे सकते हैं। एग्ज़ाम न देने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे कोई स्टूडेंट बीमार हो जाता है या फिर एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंचने में लेट हो जाता है या फिर और भी अन्य कारण हो सकते हैं। मैं आपको मेरा खुद का एग्जाम्पल बताऊं। 2019 में मैं अपने बच्चे को एग्ज़ाम दिलाने गया था। एग्ज़ाम सेंटर जयपुर था। दूसरे दिन इलेक्शन होने की वजह से भीड़ इतनी थी कि हम जाम में फंस गए थे और एग्ज़ाम सेंटर सिर्फ 1 मिनट पहले ही पहुंचे थे। अगर हम 5 मिनट या 2 मिनट भी लेट हो जाते तो वो इसका परिणाम आप जानते ही हैं, क्योंकि नीट उस समय एक ही बार होती थी। तो ये किसी के साथ भी हो सकता है जब कोई स्टूडेंट पूरी साल तैयारी करता है और किसी कारणवश वो एग्ज़ाम नहीं दे पाता है तो उसको बहुत दुख होता है। तीसरा फ़ायदा यह है कि जो स्टूडेंट फ्रेशर हैं और वो नीट पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं तो फर्स्ट एग्ज़ाम से उनको एक आइडिया हो जाएगा और सेकंड एग्ज़ाम में वो अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो नीट साल में दो बार कंडक्ट होने से ये फ़ायदे रहेंगे। नुकसान की बात करें तो इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला है। दोनों एग्ज़ाम में जो हाईएस्ट स्कोर होगा वही मान्य होगा।
तो दोस्तों ये मेरे पर्सनल व्यू थे, पिछले सालों के अनुभव के अकॉर्डिंग थे। मैं सोचता हूं कि नीट दो बार होने से आपको फ़ायदा ही होगा, नुकसान कुछ भी नहीं होगा। बस आपको तैयारी करनी है और एग्ज़ाम जब भी हो आपको फुल कॉन्फिडेंस के साथ एग्ज़ाम देनी है। नीट 21 के रिगार्डिंग जो भी अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।